नमस्कार, स्वागत है आपका sansad tv पर। मैं हूँ मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda Aapka. आज हम बात करेंगे राज्यसभा के नए सभापति की। बुधवार से संसद के शीतकालीन सत्र की शुरुआत हुई। सत्र के पहले दिन राज्यसभा के नए सभापति जगदीप धनखड़ जी ने राज्यसभा की कार्रवाई का संचालन किया। राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और विभिन्न दलों के सदस्यों ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के नए सभापति के रूप में बनने पर उनका अभिनंदन किया। दरअसल उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। राज्यसभा देश की महान लोकतांत्रिक विरासत का महत्वपूर्ण संवाहक है। तमाम इसके राजनीतिक पहलू भी होते हैं, उन पे भी हम चर्चा करेंगे, उन्हें समझने की कोशिश करेंगे। दरअसल राज्यसभा के आज जो सत्र की शुरुआत हुई, नए सभापति ने उच्च सदन का संचालन शुरू किया। चर्चा को आगे बढ़ाएँ उससे पहले आज की एक खास तस्वीर आपको दिखाते हैं।
माननीय सभापति जी।
अब एक नजर डालते हैं जब नए सभापति के रूप में जगदीप धनखड़ जी ने कार्रवाई का संचालन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उप उपसभापति हरिवंश जी, नेता सदन पीयूष गोयल, राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे सहित विभिन्न दलों की ओर से नए सभापति जगदीप धनखड़ जी का अभिनंदन किया गया।
Honorable members, availing this historic opportunity to share some concerns with the distinguished members of this august House. Terms Upper House and House of Elders, though not part of the official glossary, amply reflect uniquely significant importance of this institution. Nation justifiably expects the House of Elders to take decisive directional lead in reaffirming and enhancing the core values of the Republic and set up the traditions of parliamentary democracy, exemplifying the highest deliberative, emulative standards.
आदरणीय सभापति जी, आप तो झुंझुनू से आते हैं। झुंझुनू वीरों की भूमि है। शायद ही कोई परिवार ऐसा होगा कि जिसने देश की सेवा में अग्रिम भूमिका न निभाई हो।
और ये भी सोने में सुहागा है कि आप स्वयं भी सैनिक स्कूल के विद्यार्थी रहे हैं। तो किसान के पुत्र और सैनिक स्कूल के विद्यार्थी के रूप में मैं देखता हूं कि आप में किसान और जवान दोनों समाहित हैं।
लीगल और संसदीय क्षेत्रों का लंबा और समृद्ध अनुभव लेकर आज आप इस मुकाम पर पहुंचे हैं। पुनः आपका अभिनंदन और बहुत बधाई। ऐसा मानता हूं कि आपके रिच एक्सपीरियंस के साथ लंबा सार्वजनिक जीवन आपको इस सदन के संचालन एवं माननीय सदस्यों के संरक्षक जैसी चैलेंजिंग भूमिका का बहुत बेहतर ढंग से निर्वाह में मदद करेगा।
आज जो अच्छी अच्छी बातें रखी गई हैं, जिस प्रकार से उत्साह के साथ सबने आपका स्वागत किया है, आगे आने वाले दिनों में हम यही भावना हमारे कार्यकाल में भी रखें, काम में भी रखेंगे। और क्लियरली आपके साथ लगभग सभी सदस्यों का मिलना जुलना हो चुका है, एक ना एक मौके पे हम सब आपको मिल चुके हैं। तो मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि it's a joy to be with you, to meet you, to exchange notes with you, to talk to you. अब पता नहीं वो राजस्थान से आप लेके आए हैं या सिटी ऑफ जॉय से, जहां से आप बहुत ही सफल अपना गवर्नर का कार्यकाल कर कर दिल्ली आए। पर वास्तविकता यह है कि आपकी अध्यक्षता में इस सदन में मुझे पूरा विश्वास है कि बहुत सारे जॉयफुल ओकेजन्स हम सब मिलकर सेलिब्रेट करेंगे।
अपर हाउस के संरक्षक के रूप में आपकी भूमिका बाकी भूमिकाओं से बहुत बड़ी है। आप जिस आसन पर बैठे हैं वहां देश के कई महान हस्तियां बैठ चुकी हैं। हमारे छह सभापति बाद में भारत के राष्ट्रपति भी बने। आप भूमिपुत्र हो, जैसा कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि किसान के पुत्र, तो मैं तो भूमिपुत्र कहूंगा।
दरअसल सभापति जगदीप धनखड़ जी का एक लंबा राजनीतिक अनुभव रहा है, संवैधानिक पदों पर रहे हैं और केंद्रीय पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं। इस नाते उनका एक लंबा संसदीय अनुभव भी रहा है। जाहिर तौर पर इसका कहीं ना कहीं लाभ सदन को भी मिलेगा, सदन के कार्रवाई के संचालन में भी दिखाई देगा। इसलिए Mudda Aapka में आज हम बात राज्यसभा के नए सभापति जगदीप धनखड़ जी की करेंगे। चर्चा करने के लिए खास मेहमान मेरे साथ इस समय स्टूडियो में मौजूद हैं। Times of India के राजनीतिक संपादक Akhilesh Kumar Singh जी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। अखिलेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही वरिष्ठ पत्रकार Roshan Gaur जी हमारे साथ मौजूद हैं। रोशन जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है sansad tv पर। लेकिन अखिलेश जी, सबसे पहले शुरुआत मैं आपसे करूंगा कि आज जो दृश्य देखने को मिला जगदीप धनखड़ जी के सभापति का जब उन्होंने कार्य संभाला तो जिस तरह से सदस्यों ने, विभिन्न दलों के नेताओं ने उनका अभिनंदन किया, आप कैसे देखते हैं?
देखिए, आज उनका पहला दिन था तो जाहिर सी बात है कि सब लोगों ने उनको अपनी बेस्ट विशेष दी हैं और कामना की है कि उनका ये टेन्योर कार्यकाल अच्छा होगा और सभी ने आश्वासन दिया कि सुचारू रूप से चलाने में हम आपकी पूरी मदद करेंगे। धनखड़ जी की जो व्यक्तिगत पृष्ठभूमि है कि एक किसान परिवार से भी आते हैं और खुद सैनिक स्कूल से पढ़े हैं, झुंझुनू जिले राजस्थान के रहने वाले, जहां की एक परंपरा रही है कि लगभग हर परिवार से कोई ना कोई सेना में जाता है।
जी।
तो एक इस तरह की पृष्ठभूमि है, एक रूरल बैकग्राउंड से आते हैं और एक बहुत अच्छे इस्टेब्लिश्ड लॉयर थे। बाद में इसके साथ साथ उन्होंने उनकी पॉलिटिकल इनिंग्स भी काफ़ी लंबी रही। लगभग हर भूमिका में पॉलिटिकल इनिंग्स में उन्होंने एक महती भूमिका निभाई है। तो एक्सपीरियंस बहुत लंबा है और ये अपेक्षा की जानी चाहिए कि उनका ये कार्यकाल ठीक होगा, सबको साथ लेकर चलेंगे और सारी पार्टीज़ उनको कोऑपरेट करेंगी। लेकिन आज आश्वासन देना और एक सद्भावपूर्ण माहौल में आ, सबको साथ लेकर चलने की बात करना, आ, जो हम लोगों ने हाल फिलहाल में देखा है कि lok sabha के कंपैरिजन में राज्यसभा में काफ़ी चुनौतियाँ रही हैं। जो भी पीठासीन अधिकारी रहे हैं उनको काफ़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ा है।
जी।
सबसे बड़ी चीज़ है कि जो समीकरण होते हैं दोनों हाउसेज में वो अलग होता है। राज्यसभा में लगभग बराबरी होती है, लगभग रीजनल पार्टीज़ का काफ़ी समय एक हर जगह से उनका एक बोलबाला है, तो उनके नंबर्स भी काफ़ी होते हैं। तो ऐसे में कोई बिल हो, कोई ऐसा एक कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज होते हैं जिस पर लंबी चौड़ी डिबेट चलती है। और कई बार हम लोगों ने पिछले समय देखा भी कि काफ़ी माहौल ख़राब हुआ।
जी।
तो ऐसे में इनके अनुभव से अपेक्षा करनी चाहिए कि अपने अनुभव का यूज करके सबको साथ में ले ले करके और हेल्दी डिबेट्स करेंगे और लेजिस्लेशन प्रॉपर तरीके से होगा।
जी बिल्कुल अखिलेश जी, और ऐसा रोशन जी माना भी जाता है कि जब कोई मिट्टी से जुड़ा व्यक्ति ऐसे उच्च मंच पर पहुंचता है, उसका संचालन करता है, तो ये माना जाता है कि जो हमारी लोकतांत्रिक विमर्श है उसको और अधिक ताकत मिलती है, क्योंकि ज़मीन से जुड़े हर करीब से चीज़ों को देखा होता है, घटनाओं को देखा होता है, आम आदमी के दुख दर्द को उन्होंने करीब से देखा है। आप कैसे समझते हैं हमारी लोकतांत्रिक जो विमर्श है उसको कितनी तेजी मिलेगी, कितना अधिक और मजबूत होगा?
देखिए, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ, क्योंकि पिछले हम अगर पाँच सात या दस सालों का अगर हम जिक्र करें तो हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी रहे हैं जो वंचित समाज से आए, आते हैं।
द्रौपदी मुर्मू जी जो राष्ट्रपति बनी हैं वो आदिवासी समाज से आती हैं और जो अभी धनखड़ जी बने हैं वो किसान परिवार से आते हैं और प्रधानमंत्री जी जो हैं वो भी पिछड़े समाज से आते हैं। तो कुल मिला के जो हमारे देश का इसमें संचालन कर रहे हैं वो समाज के ऐसे वर्ग से आते हैं जो कभी न कभी वंचित रहे हैं अपने अधिकारों से या उनकी जो जो भी उनकी भूमिका रही है समाज में, और आज उस देश का संचालन कर रहे हैं। इसका मतलब कि हमारा देश प्रोग्रेस कर रहा है। हमको इसको इस तरह से ले सकते हैं कि ये देश अब आगे बढ़ रहा है। और जो लोकतंत्र की आपने बात की कि जब समाज के ऐसे लोग ऊपर आते हैं तो उनको एक एक कदम की जानकारी होती है, वो उस पीड़ा को झेलते हुए आते हैं और उस पीड़ा से दूसरे लोग सफ़र न करें इसकी कोशिश करते हैं कि समाज के लिए हम क्या कर सकते हैं, क्या उसमें हम अच्छा कर सकते हैं, क्या उसमें डेवलपमेंट कर सकते हैं कि हमारे जो समाज के बाकी लोग हैं उन उसको उसका फ़ायदा हो सके। तो ये अनुभव है, उनके जीवन का अनुभव है, उनके ने जो जो उन्होंने कष्ट सहे हैं, जो उन्होंने परिश्रम किया है, उसका प्रतिफल हमें मिलता है। और यही इसलिए हमारा जो लोकतंत्र है वो मजबूत हो रहा है। और हमारे लोकतंत्र की मजबूती का परिणाम यही है कि हमारे जो शीर्ष पदों पर लोग हैं वो ऐसे समाज से आते हैं जो कभी न कभी वंचित रहे हैं।
जाहिर सी बात है जो जगदीप धनखड़ जी का अनुभव है और उसका जो असर है आज पहले दिन आ, देखने को भी मिला। जग, जगदीप धनखड़ जी ने जो संवैधानिक व्यवस्था हमारी है, सदन में जो चर्चाएं होती हैं उसको लेकर जो कुछ सदस्यों से कहा और जो अपील की वो भी खासा असर डालेगी, ऐसी उम्मीद आ, की जा रही है। आइए देखते हैं उन्होंने क्या कहा।
More than any other theater of legislature, this theater has to take the lead. This theater has to set standards that are to be emulated by any other center in the country. I would therefore urge you to confine to dignity, decorum, and be in a focused manner. I have carefully gone through the every word spoken by the Honorable Minister, and you will find spinal strength of the foreign policy which he has articulated in a focused manner.
तो आपने देखा कि किस तरह से जगदीप धनखड़ जी ने आज पहले ही दिन सदस्यों से एक फोकस वे में आज जिस तरह सदन की कार्रवाई में भाग लेने की अपील की, वो दिखाता है कि जो उनका अनुभव रहा है संवैधानिक और प्रशासनिक, उसका असर साफ देखने को मिला। आप कैसे देखते हैं अखिलेश जी, सीधे सीधे शब्दों में सदस्य, सदन के सदस्यों से एक अपील करना?
देखिए, कोई भी हाउस है, जब उसका संचालन होता है तो उसके पास बहुत सारे बिजनेस होते हैं। देश को बहुत ज़्यादा बहुत अपेक्षाएं होती हैं कि हमारे चुने हुए सांसद वहाँ पर आके प्रोडक्टिव तरीके से संचालन करेंगे और हमारी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो नियम कानून है, उसका प्रॉपर तरीके से उसका लेजिस्लेशन होगा, कार्रवाई होगी और उसके प्रोडक्टिव रिजल्ट्स आएंगे। जो हाल फिलहाल के अनुभव रहे हैं, काफ़ी ऐसे माहौल हुए और एक चिंताजनक स्थिति बनी पिछले सदन सत्र में हम लोगों ने देखा। तो निश्चित तौर पे एक पीठासीन अधिकारी के रूप में उनका ये अपील करना बहुत ही जायज़ है और बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि सबको साथ में लेकर के चलना सबके हित में है। आज भी आपने देखा कि शुरुआत में ही प्राइम मिनिस्टर ने भी यही अपील की कि जो यंग और न्यू पार्लियामेंटेरियंस हैं जो आते हैं चुन करके, वो शिकायत करते हैं कि उन्हें मौका नहीं मिलता है सीखने का, बोलने का, और एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी उनके हाथ से चली जाती है। तो ये सबके हित में है। काफ़ी एक्सपेंसेस भी आते हैं और चुने हुए प्रतिनिधि अपने काम धाम अपने क्षेत्र को छोड़ करके यहाँ पर आते हैं कि प्रोडक्टिव डिबेट होगी, और इस तरह के अगर डिसरप्शंस होते हैं तो काफ़ी नुकसान होता है, सदन का नुकसान होता है। और इस तरह के अपील से ये अपेक्षा की जानी चाहिए कि इसकी सेंसिटिविटी को समझ करके और अपनी अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन निर्वहन लोग करेंगे। और जो इस बार विंटर सेशन है काफ़ी एक ऐसे समय में हो रहा है, जैसा कि तमाम मंत्री ने, प्राइम मिनिस्टर ने, इवन धनखड़ जी ने कहा कि ये अमृत काल है, 75 इयर्स के बाद ये पहला सेशन हो रहा है, तो इसका भी अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण है। जी ट्वेंटी की हमारी कैप्टनसी, हमको लीडरशिप मिली है, उससे भी और जिम्मेदारियां बढ़ती हैं, पूरा एक ग्लोबल अटेंशन है इंडिया की तरफ। तो ऐसे में जो हमारे चुने प्रतिनिधि हैं उनकी जिम्मेदारियां और बढ़ जाती हैं कि हम जो आ, हमारी पार्लियामेंट है, जो lok sabha के दोनों अंग हैं, उनसे ऐसा संदेश जाए कि हम एक हेल्दी डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस को ही फॉलो करते हैं।
जाहिर सी बात है कि जगदीप धनखड़ जी स्वयं रा, राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे, नीचे से उन्होंने राजनीति की शुरुआत की। दिल्ली में वो केंद्रीय मंत्री भी रहे, सांसद भी रहे, पश्चिम बंगाल के गवर्नर भी रहे और एक अधिवक्ता के रूप में भी उन्होंने एक अच्छे पहचान अपनी देश में बनाई, कानूनविद के रूप में एक अच्छी पहचान उन्होंने बनाई। रोशन जी, जब बात जगदीप धनखड़ जी इस बात को कहते हैं, सदन की डिग्निटी, सदन की मर्यादा और फॉरेन पॉलिसी की बात, इसके क्या मायने हैं?
देखिए, मैं उनकी जो उन्होंने आज पहला अपना अभिभाषण दिया तो उसमें चार बातें उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण कही। एक एक जो महत्वपूर्ण है कि जो राज्यसभा है वो देश के जितने भी सदन हैं, विधानसभा है चाहे lok sabha है या उससे छोटे जो सदन हैं, उन सब में सबसे महत्वपूर्ण राज्यसभा है, सदन है। और इस सदन की जो इसको लीड करना है, इसका इसको बाकी सदनों का नेतृत्व करना है, हाउस ऑफ एल्डर्स है। दूसरी बात उन्होंने कही कि डिग्निटी, शिष्टाचार और मर्यादा, दो बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि पिछले कुछ समय से हमने देखा है कि सदन के अंदर जिस तरह से कुछ सांसदों ने ऐसा व्यवहार किया, कुर्सियों पर चढ़ गए थे, किताबें फेंकी, कागज़ फाड़े, सभापति के सिर के ऊपर तक उन्होंने कागज़ फेंके थे। तो मर्यादा रखना, शिष्टाचार, ये इस पर उन्होंने फोकस किया। और एक और जो महत्वपूर्ण बात है जो उन्होंने कही कि जो न्यायिक आयोग बना था, संसद ने संविधान संशोधन किया था, निन्यानवे संशोधन हुआ था, और उस उस संविधान संशोधन को राष्ट्रीय न्यायिक आयोग को सुप्रीम कोर्ट ने निरस्त कर दिया था।
जी।
तो उन्होंने इस पर चिंता जताई, सदन के बाहर भी उन्होंने कहा था और आज सदन में भी कहा कि ये संसद चुप कैसे बैठ गई। संसद की जो जो जिम्मेदारी है वो है हमारी लोकतांत्रिक मर्यादा को बचाए रखना और उसको आगे बढ़ाना। तो अगर सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक आयोग को ख़त्म किया तो संसद चुप कैसे बैठी रही, ये उन्होंने सवाल उठाया। और मुझे लगता है कि ये सवाल 2014 से ही उठ रहा है, 2015 से ही, जिस समय सुप्रीम कोर्ट ने इसको निरस्त किया था जो कॉलेजियम सिस्टम को ख़त्म करने के लिए।
जी।
तो मुझे लगता है कि ये उन्होंने स्पष्ट अपनी जो उनकी स्पष्टता है, जो 30-35 सालों का उनका राजस्थान हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का अनुभव है, उसके अलावा राजनीति के अलावा जो अधिवक्ता के रूप में, मुझे लगता है कि उन्होंने जो ये बात कही ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। और इस पर सरकार को और सभी राजनीतिक दलों को सोचना चाहिए कि सदन ने संविधान संशोधन किया, ये साधारण विधेयक नहीं था, संविधान संशोधन किया और सुप्रीम कोर्ट ने उसे निरस्त कर दिया, उस पर विचार करना चाहिए।
जी। नहीं, ये एक महत्वपूर्ण विषय जो सभापति जगदीप धनखड़ जी ने आज सदन में भी अपने संबोधन में उठाया और उसको बाहर भी सदन के कहा था। वास्तव में अखिलेश जी एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, क्योंकि हमारी जो संसद है वो लोकतंत्र का सबसे बड़ा आ, मंदिर है और अगर वहाँ से कोई कानून बनता है, संविधान संशोधन होता है, जिस तरह से राष्ट्रीय न्यायिक आयोग की बात अभी रोशन जी ने कही, जिस मुद्दे को उठाया, आप कैसे देखते हैं इस पहलू को?
देखिए, ये एक लीगल बैकग्राउंड से आते हैं, उनको इन विषयों की, इन सब्जेक्ट्स की काफ़ी अच्छी जानकारी है और एक उनकी चिंता लाजमी है, एक जो उन्होंने चिंता जाहिर की है, क्योंकि एक बहुत समय, लंबे समय से डिबेट चल रही है कि जो जजेस का जो सिलेक्शन होता है उसका प्रोसेस क्या होना चाहिए। सरकार ने जो एक्ट ले आई थी और पास हुआ था, एक संवैधानिक बिल था वो, और उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने उसको खारिज कर दिया था। तो नेचुरली एक ऐसा एक क्लैश वाली स्थिति आई थी आमने सामने, और उसको फिर उसके बाद पार्लियामेंट ने उसको टेकअप नहीं किया, तो उनकी चिंता बिल्कुल जाहिर है, क्योंकि अब ये बहुत पुरानी डिबेट है कि सर्वोपरि कौन है, और वो फिर से वो घूम फिर करके बात वहीं पर आ गई है।
जी।
और मुझे लगता है कि धनखड़ जी ने एक अभी हाल फिलहाल में जो एक बहुत बड़ा कार्यक्रम हुआ था उसमें उस चीज़ को उन्होंने उठाया था। वहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी मौजूद थे, उनके मौजूदगी में उन्होंने इस चिंता को जताई थी कि किस तरह से उस एक्ट को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। तो उनकी चिंता जाहिर है और ये जो एक चल रहा है कंटेंशन सरकार और सुप्रीम कोर्ट के बीच में जो प्रोसेस ऑफ जजेस सिलेक्शन है, मुझे लगता है कि ये आने वाले समय में एक नया रूप लेगा और एक नई चुनौती शायद इन दोनों बहुत बड़े पिलर्स हैं डेमोक्रेसी के, उनके सामने होगी।
जी। जी आ, मुझे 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 रोशन जी ऐसा लगता है ये केवल जजों से संबंधित मुद्दा हो सकता है क्योंकि न्यायिक आयोग का मुद्दा ये था, लेकिन मुझे लगता है कि ये एक सदन का मुद्दा है, देश की जो संसद है उसका मुद्दा है, क्योंकि कानून बनाना संसद का काम है। अगर संविधान संशोधन सदन से होता है और कोई चीज कानून बनती है जिसकी तरफ कोई सदन कदम बढ़ाता है, क्योंकि विधायिका और न्यायपालिका का कार्यक्षेत्र संविधान में दोनों का वर्णित है, इस पहलू को आप कैसे देखते हैं, क्योंकि एक लंबा बहस का मुद्दा भी है।
जी देखिए, जब हमारा संविधान बना था तो हमारे संविधान निर्माताओं ने व्यवस्था की कि संविधान का रखवाला सुप्रीम कोर्ट होता है। अगर हम संविधान के दायरे के बाहर जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट हमें रोकता है और कहता है कि ये असंवैधानिक आपने काम किया है। तो संविधान हमें बार बार सुप्रीम कोर्ट, राष्ट्रपति भी सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं अगर कोई असंवैधानिक काम हो रहा हो या कोई ऐसा कानूनी पेंच अगर कहीं फंसा हो तो सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं। लेकिन जो न्यायिक आयोग को सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म किया वो उस पर सवाल है। सवाल इसलिए है कि जो कॉलेजियम सिस्टम है वो संविधान का हिस्सा नहीं है। तो अगर कोई कानून संविधान से पास हुआ वो असंवैधानिक कैसे हो गया? जो संविधान का हिस्सा ही नहीं है उसको संविधान एक सिस्टमेटिक तरीके से सरकार ने बनाया कि, कि जजों की नियुक्ति भी केंद्र सरकार करेगी या सरकार का एक सिस्टम होगा जो न्यायिक आयोग बना था, तो वो असंवैधानिक कैसे हुआ? क्योंकि उसको संविधान संशोधन के जरिए पास किया गया था, कॉलेजियम संविधान का हिस्सा नहीं है। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट को जो उसकी लक्ष्मण रेखा है वहां पे ध्यान देना चाहिए था कि ये हम अपनी लक्ष्मण रेखा जो संविधान में उन्हें काम सौंपा गया है कि संविधान के दायरे के बाहर नहीं जाना है और किसी को जाने नहीं देना है, तो मुझे लगता, ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने दायरे से बाहर गया था उस समय और हमारी संसद उसमें शांत बैठी रही, जबकि उसमें दोबारा से संसद में आना चाहिए था।
जी।
और इस जो जो आयोग को ख़त्म किया था सुप्रीम कोर्ट ने, उसको दोबारा से संसद से पास करा के और फिर इसको एक्शन में लेना चाहिए था।
हाँ, जाहिर सी बात है ये जो संसद का संवैधानिक अधिकार है, जो उसकी मर्यादा है, उसकी चिंता की तरफ उपराष्ट्रपति नए सभापति जगदीप धनखड़ जी ने ध्यान खींचा है, सदन का लोगों का ध्यान खींचा है। लेकिन आइए सुनते हैं कि सभा नए सभापति जगदीप धनखड़ जी ने आज क्या कुछ और खास कहा।
I had made an appeal to the honorable members, and you are more cognizant than I am. This is a house of elders, the upper house. We are required to conduct our proceedings in a manner that generates an ecosystem of emulation all over.
अगर मैं अखिलेश जी बात करूं, चुनौती की बात मैं करूं, क्योंकि जो दृश्य पिछले कुछ समय में उच्च सदन में देखने को मिले हैं या दूसरी तरफ देखने को मिले हैं, आप चुनौती क्या देखते हैं?
देखिए, जैसा कि अभी आ, हम लोगों ने उपराष्ट्रपति महोदय को सुना, उन्होंने कहा कि हमारी जिम्मेदारियां बड़ी हैं क्योंकि हम हाउस ऑफ एल्डर्स हैं, काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहते हैं, तमाम अलग अलग स्टेट्स से लोग इलेक्ट होके आते हैं और उनकी जिम्मेदारियां बड़ी होती हैं क्योंकि उनको माना जाता है कि प्रबुद्ध वर्ग के लोग हैं और एक सेंस ऑफ मेच्योरिटी होगी चीज़ों को हैंडल करने में, डिबेट्स में, प्रोडक्टिविटी में उनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन होगा। तो जो एक उन्होंने एक्सपेक्टेशन एक जाहिर की कि हमें और रिस्पॉन्सिबल तरीके से बिहेव करना चाहिए हाउस में और एक दूसरों के लिए उदाहरण पेश करना चाहिए, तो बहुत ही सही बात उन्होंने कही क्योंकि ये सबको, ये एक ऐसा माध्यम, एक ऐसा फोरम है कि जिसके थ्रू आप अपनी बात को तमाम आम जनता तक भी पहुंचा सकते हैं। इससे बड़ा प्लेटफॉर्म कोई हो ही नहीं सकता है।
जी।
तो हम क्यों उसे डिसरप्ट करें? अगर आप डिसरप्ट कर रहे हैं, अगर आप नहीं चलने देते हैं तो नुकसान आपका भी है। आपके भी अपनी पार्टी की जो आइडियोलॉजी है, अपनी थिंकिंग है, अपनी सोच है, वो भी तो आप नहीं पहुंचा पा रहे हैं लोगों के पास। तो सरकार का विरोध करने का तरीका शब्दों से ही होना चाहिए। आप कोई काउंटर आर्गुमेंट दोगे तभी तो आप सरकार का विरोध कर पाओगे। तो ऐसे में डिबेट के थ्रू, आर्गुमेंट्स के थ्रू सरकार का विरोध होना चाहिए। सरकार अपनी बात रखेगी और उसके माध्यम से जो सही चीज़ निकल के आएगी वो आगे बढ़ेगी।
जी।
तो बिल्कुल उपराष्ट्रपति धनखड़ जी का कहना सही है कि हमें हाउस को इस तरह से कंडक्ट करना चाहिए कि हम बाकी लोगों के लिए एक एग्जाम्पल के रूप में पेश करें कि वो हमें एम्यूलेट करें।
जी।
तो हमें यह अपेक्षा करनी चाहिए क्योंकि एक नए नए संसद की, एक नए सत्र की शुरुआत हुई है और मुझे लगता है कि ये ये सत्र जो है शायद हो सकता है कि पुरानी बिल्डिंग में शायद अंतिम होगा।
जी।
अब हम धीरे धीरे नई बिल्डिंग की तरफ हम लोग नेक्स्ट सेशन शायद उसमें देखेंगे। तो अपने आप में काफ़ी हिस्टोरिक ओकेजन है और अपेक्षा की जानी चाहिए कि ये सत्र जो है प्रोडक्टिव होगा और अच्छे लेजिस्लेशंस पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ेंगे।
जी। रोशन जी, आप कैसे देखते हैं, क्योंकि ये मुद्दा मैं इसलिए उठा रहा हूं, जिस तरह से नए सभापति जगदीप धनखड़ जी ने आ, कहा कि सदन में मुद्दों पे चर्चा हो, हर विषय पे बात हो, सदस्य अपनी बात रखें। आ, आप कैसे देखते हैं, क्योंकि जो दृश्य पूर्व में देखने को मिले हैं कहीं ना कहीं उसको लेकर सवाल उठते रहे हैं, आप कैसे देखते हैं?
जी, ये हाउस ऑफ एल्डर है, यानी जो इसको कहते हैं अपर अपर हाउस या वरिष्ठों का सदन। अब इस सदन में जो परंपरा रही थी एक कि अपने समाज के वरिष्ठ लोग आते थे, बहुत ही एक्सपर्ट लोग आते थे, लेकिन समय बदला और राजनीतिक दलों ने उन लोगों को राज्यसभा में भेजना शुरू किया जो lok sabha चुनाव हार गए।
तो चूंकि वो lok sabha बैकग्राउंड से आते थे, जनता के, जनता से डायरेक्ट उनका जुड़ाव होता था, तो इसलिए उनको जनता की आवाज़ को जोर से उठाने की एक आदत होती है कि अगर नहीं उठा तो हम सदन बीचों बीच चले जाते हैं, शोर शराबा करते हैं। तो वो परंपरा शायद वो lok sabha की परंपरा राज्यसभा में लेके आ गए। और इसी कारण हमने जिसमें महिला आरक्षण विधेयक आया था उसमें भी देखा था कि किस तरह से लोगों ने वहाँ पे सांसदों ने कुर्सियों के ऊपर चढ़ गए थे। और उसके बाद दूसरे अभी हाल ही में जो सदन खत्म हुआ था उसमें भी हमने देखा कि कुर्सियों के ऊपर चढ़ गए थे और उसमें बड़ी सात आठ जो हमारे सांसद हैं उनको निलंबित भी किया गया था, फिर बाद में समझौता भी हुआ। लेकिन वो जो प्रक्रिया है कि आपको शिष्टाचार और मर्यादा में रहना है, और ये आज सभापति महोदय ने स्पष्ट कर दिया, अपने उन्होंने इरादे स्पष्ट कर दिए कि वो मर्यादा और शिष्टाचार में ही रहेंगे, अपने मुद्दे उठाइए लेकिन शिष्टाचार के तरीके से, हंगामा करके नहीं या शोर शराबा जो एक परंपरा है उस परंपरा को ख़त्म करना चाहते हैं।
जी। जी, शिष्टाचार की बात हो, सदन की मर्यादा की बात हो, वो चाहे lok sabha अध्यक्ष ओम बिरला जी हों, वो, वो भी इसी बात को कहते हैं कि सदन में हर मुद्दे पे चर्चा हो। और नए सभापति जगदीप धनखड़ जी ने भी इस बात पे जोर दिया है कि सदन में हर मुद्दे पे चर्चा हो, बहस हो, विपक्ष अपनी बात कहे, सत्ता पक्ष अपनी बात बात कहे और सत्ता पक्ष और विपक्ष के सभी सदस्यों को बोलने का वो आ, मौका भी देंगे। सभी लोगों की ऐसी सी उम्मीद भी थी। जाहिर तौर पर एक नई शुरुआत है, उम्मीद की जा सकती है कि सदन की जो उत्पादकता होगी वो बढ़ेगी। आप दोनों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद sansad tv से बात करने के लिए।
धन्यवाद।
तो आज इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।